हेलो फ्रेंड्स, अगर आप भी कर रहे हैं CA Intermediate की तैयारी तो अनअकैडमी वॉरियर्स बैच एक बहुत ही ज़्यादा यूजफुल बैच रहने वाला है आप लोगों के लिए। ट्वेंटी फोर्थ मार्च से ये बैच स्टार्ट होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग अभी से जाके एनरोल कर सकते हो। इस बैच की खासियत यही है, कॉम्प्रिहेंसिव बैच है जिसमें आपको सारे के सारे टॉप एडुकेटर्स मिलते हैं। ये सारे के सारे अपनी फील्ड में स्पेशलिस्ट हैं, एक ही बार में आप लोग का एग्जाम क्रैक करा देंगे, चाहे कोई भी सब्जेक्ट में आपको दिक्कत आ रही हो। कॉम्प्रिहेंसिव बैच है, सारी की सारी क्लासेस आपको एक ही बैच के अंदर मिलती है। साथ साथ आपको एक बेनिफिट मिल रहा है कि आप लोगों को टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा कोड यूज करने पे, Harsh thirty. Harsh thirty code use करोगे तो आप लोगों को टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। लाइव इंटरेक्टिव क्लासेस से लेकर रिकॉर्डेड लेक्चर्स तक, पीडीएफ, नोट्स, स्टडी मटेरियल, सारी की सारी चीजें एक ही बैच के अंदर अवेलेबल है। तो जल्दी से जल्दी आप लोग इस बैच को एनरोल कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, कोड यूज करोगे हर्ष थर्टी तो टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। देखो, अगर आप लोग अभी ज्वाइन नहीं करोगे तो प्राइजेस हाइक होने वाले हैं, तो बेटर है आप लोग अभी से जाके एनरोल कर लो। Now, important questions of business studies class 12th 2021 board examinations. ऐसे दस क्वेश्चन बताऊंगा जो ज्यादातर एग्जाम में आते हैं और काफी बार देखा गया है कि इन्हीं क्वेश्चन से ही केस स्टडीज बनाई जाती है। तो ये दस के दस ऐसे टॉपिक्स है BUSINESS STUDIES CLASS 12 के जो कि हर एक बच्चे को आने चाहिए और जो एग्जामिनर हर साल पूछता है। So my name is Harsh Thapar, I scored ninety eight in business studies in class twelfth and let's start. देखो, सबसे पहला जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो है इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन। कोऑर्डिनेशन के क्या इंपॉर्टेंस होते हैं, आपसे जनरली ये चार से छह नंबर का क्वेश्चन आता है, चार से छह पॉइंट्स आपको बताने होते हैं, तो मिनिमम फोर पॉइंट्स तो लर्न करके ही जाना इंपॉर्टेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन के। दूसरा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है difference between Taylor and Fayol's principles of management. Principles of management का क्वेश्चन है, टेलर और फेयोल के प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट में क्या डिफरेंस होता है। थर्ड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डायमेंशंस ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट। इसी के ऊपर केस स्टडीज आती है आप लोगों का, केस बेस्ड क्वेश्चन जो होता है वो डायमेंशंस ऑफ बिजनेस एनवायरनमेंट पे हर साल क्वेश्चन होता है ये, ठीक है, चाहे वो इकोनॉमिक एनवायरनमेंट हो, लीगल एनवायरनमेंट हो, सोशल एनवायरनमेंट हो, पॉलिटिकल हो, ज्यादातर आपसे ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। फोर्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्लानिंग प्रोसेस। आपको बताना होता है कि प्लानिंग प्रोसेस क्या होता है। फिफ्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है differentiate between delegation and decentralisation of authority. Delegation और डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी में तो काफी टाइम से क्वेश्चन पूछा ही जा रहा है, जनरली केस बेस्ड क्वेश्चन आता है, लेकिन आजकल डिफरेंस बिटवीन पूछा जा रहा है, तो आप लोग डिफरेंस बिटवीन याद करके जाना। सिक्स्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है Maslow's need hierarchy theory of motivation. Maslow की जो पिरामिड वाली थ्योरी थी, बेसिक फिजियोलॉजिकल नीड्स और भी जो सारी नीड्स थी वो सारी की सारी आपको लर्न करके जानी है। सेवंथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है importance of financial management. Financial management के क्या क्या इंपॉर्टेंस होते हैं, चार से छह पॉइंट्स तो कम से कम लर्न करने ही हैं आप लोगों को। एट्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स कौन कौन से होते हैं, सबको एक्सप्लेन करो।
नाइन्थ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कंट्रोलिंग प्रोसेस, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करके जाना ही जाना आप लोग को ये। और टेंथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है rights and responsibilities of consumers, consumers की क्या क्या राइट्स होते हैं और क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, ठीक है। तो ये 10 ऐसे क्वेश्चन है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रहते हैं BUSINESS STUDIES CLASS 12 में, 2021 बोर्ड एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है ये सारे के सारे क्वेश्चंस। इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से प्रिपेयर करो। अगर कोई भी दिक्कत आती तो आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। तब तक के लिए all the very very best. Channel को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you.